nagpur में बड़ी संख्या में पीड़ित आगे आ रहे हैं। कोरोना से भी मरने वालों में शामिल है। चिकित्सा संकेत है कि अगले पखवाड़े बहुत तनावपूर्ण होंगे। गृह मंत्री अनिल देशमुख ने महानगर और कोरोना जिले की स्थिति की समीक्षा की। उन्होंने बेड की उपलब्धता, ऑक्सीजन और दवाओं की उपलब्धता, निजी क्लिनिकों पर नियंत्रण, परीक्षणों की वर्तमान स्थिति और ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में टीकाकरण की समीक्षा की।
बैठक में संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार, पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, नगर आयुक्त राधाकृष्ण बी, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, नगर निगम के अतिरिक्त आयुक्त चलित शर्मा, सरकारी मेडिकल कॉलेज के dean doctor Sudhir Gupta, Indira Gandhi medical college के प्रिंसिपल अजय केवालिया, स्वास्थ्य उप निदेशक डॉक्टर संजय जायसवाल, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डी एस सिलोकर, ग्रामीण पुलिस अधीक्षक राकेश ओला, उपायुक्त बसराज तेली, नगर निगम के उपायुक्त राम जोशी, साथ ही पुलिस, राजस्व, स्वास्थ्य, शिक्षा, खाद्य और औषधि प्रशासन, नगर निगम आदि के वरिष्ठ अधिकारी, टास्क फोर्स के पदाधिकारी उपस्थित थे। शहर में रोगियों की संख्या में भारी वृद्धि हुई है। ऐसी स्थिति में अगर नागरिकों को आवश्यकता नहीं हो तो घर से बाहर न निकलना बेहतर है। हालांकि अधिकारियों ने चिंता व्यक्त की कि विभिन्न उपाय करने के बाद भी यातायात की भीड़ कम नहीं हो रही है। राज्य सरकार ने रात 8 बजे से सुबह 7 बजे तक 15 अप्रैल तक कर्फ्यू की घोषणा की है। शहर में 31 मार्च तक सामान्य प्रतिबंध के आदेश है। इस संबंध में संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत इन्होंने टेलीफोन पर बातचीत भी की। उन्होंने कहा कि nagpur शहर और जिले में कोरोना प्रतिबंध पर फैसला 30 तारीख के बाद लिया जाएगा। इस बैठक में गृह मंत्री ने सरकारी मेडिकल कॉलेज और Indira Gandhi government medical college में बेड की उपलब्धता की समीक्षा की। सरकारी मेडिकल कॉलेज के प्रशासन ने सोमवार से बिस्तरों की संख्या को 30 प्रतिदिन बढ़ाने की तत्परता दिखाई है। उन्होंने मेडिकल कॉलेज में बिस्तरों की संख्या 1000 तक बढ़ाने की अपील की। उन्होंने अदालत के आदेश के बाद मेडिकल बेसमेंट में उपाय करने का भी सुझाव दिया। साथ ही इस समय कॉलेज स्थापना से कोरोना अवधि के दौरान रोगियों की सेवा करने वाले स्नातकोत्तर छात्रों की परीक्षा की कठिनाई पर चर्चा की गई। उन्होंने कहा कि इन छात्रों की रोगी सेवा में एक बड़ी हिस्सेदारी है और वह संबंधित विभाग से बात करेगी ताकि वर्तमान में इन छात्रों को रोगी सेवा में किसी भी समस्या का सामना न करना पड़े। उन्होंने अतिरिक्त जनशक्ति के लिए उपाय सुझाए। उन्होंने कहा कि कोरोना के रोगियों की संख्या में वृद्धि के कारण अन्य बीमारियों के गंभीर रूप से बीमारी रोगियों को ही चिकित्सा में लिया जा रहा है और सभी गैर कोविड वार्डों को कोविड वार्डों में परिवर्तित किया जाना चाहिए। उन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में टीकाकरण में तेजी लाने के लिए राजनीतिक, सामाजिक और विभिन्न गैर सरकारी संगठनों की मदद लेने का सुझाव दिया। इसके लिए जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कलेक्टर ने सभी स्तरों पर गणमान्य लोगों को एक पत्र लिखने का निर्देश दिया। nagpur में 55% ग्रामीण क्षेत्रों में और लगभग 35% शहरी क्षेत्रों में टीकाकरण किया जाता है। टीकाकरण के बिना कोरोना युद्ध नहीं जीता जा सकता, इसलिए उन्होंने जिला और नगर पालिका प्रशासन को इस संबंध में अधिक गतिशील होने का निर्देश दिया। कोरोना की भयावह स्थिति शहरों में है। अगले 10 से 15 दिन nagpur के लोगों के लिए बहुत मुश्किल है और इस अवधि के दौरान कोरोना आगे नहीं फैलेगा।
नगर आयुक्त राधाकृष्ण बी से अपील की। महानगर के निजी अस्पतालों से बड़ी मात्रा में मदद आ रही है। साथ ही पिछले कुछ दिनों में निगम ने निजी अस्पतालों में लगभग साढ़े तीन हजार बेड उपलब्ध कराने के लिए एक विशेष अभियान शुरू किया है। उन्होंने कहा कि निजी अस्पतालों में भी ऑक्सीजन की उपलब्धता में समस्या थी। इसके बाद गृह मंत्री ने खाद्य एवं औषधि प्रशासन आयोग से बात करते हुए उन्हें nagpur की वर्तमान स्थिति की याद दिलाई, तत्काल ऑक्सीजन सप्लाई करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि यह सुनिश्चित करने के लिए सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए कि हाउस सेपरेशन से प्रभावित लोग घर से बाहर न निकले। उन्होंने पुलिस विभाग को राज्य सरकार की कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार काम करने का भी निर्देश दिया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.